नमस्कार, स्वागत है आप सभी का न्यूजेटीर मध्रप्रदेश 36 गर देख रहे हैं, मैं हूँ अपरना मौज़म, शुरुआत कर रहे हैं अंबिकापुर से आ रही बड़ी खबर के साथ, अंबिकापुर में एडी की रेट पड़ी है, कारोबारी अशोक अगरवाल के घर पर एडी की टीम ने दविश्टी है, एडी के अधिकारी पूछताच कर रहे हैं, ठेकिदार और मिटेरियल सप्लायर हैं अशोक अगरवाल, बड़ी खबर आपको बता रहे हैं, अंबिकापुर से जो एडी की टीम ने यहाँ पर रेट की है, कारोबारी अशोक अगरवाल क के घर पर एडी की टीम दविश्टी ने पहुँची, अधिकारी इस समय पूछताच कर रहे हैं, ठेकिदार और मिटेरियल सप्लायर हैं अशोक अगरवाल, उनसे पूछताच की जा रही है एडी की टीम कारोबारी अशोक अगरवाल के घर पर दविश्टी ने पहुची है, पूछताच कर रहे हैं श्रवन महंत हमारे सायोगी फोन लाइन पर जुड़ रहे हैं, श्रवन क्या जानकारी है, कितनी देर हुई पूछताच शुरू हुए और अब तक रेट को लेकर क्या इन्पुट मिल पाया है इडी करीबन इडी की कारवाई करते हुए चार घंटा दीकत हमें हो गया है, और यह विशाई असोक अगरवाल की घर में इडी ने दविश्टी है, और यह पूस्ताच कर रहे हैं, यह पता चला है कि यह जो असोक अगरवाल हैं, वो ठेकेदारी और माटेरियल सप्लाई का करते हैं, और यह जो है, काफी बड़े वेशाई हैं, और आज सुबह जिस तरह से एडी ने अमिकापूर में दविश्टी है, राम निवात कलोनी इससे उनके जो मकान है वहाँ पर इसे जो हरकम मचा है, और इसके साथ यह भी देखने को मिल रहा है कि इसके अलावा और भी कई ठीकानों पर इडी जभी दे सकती है या नहीं है, तो अभी कुछ समय बात बता चलेगा, लेकिन अभी इडी की कारवाई अभी जारी है, और कितने देर कारवाई चापे मारी हो रही है, लेकिए अगर बात की जाए, तो यह जो असोब अगरवाल है, इनका राजनीतिक, अभी कुछ भी कहना थोड़ा जल्दबाजी होगी कि आखिर में किस वज़े से इडी यहां तक पहुंची है, लेकिन यह समझना है कि दोनों ही जो राजनीतिक जल्हें से अच्छे समझनी है, ठीक है ठीक है, बहुत शुक्री आपका जानकारी के लिए 34 गड में आज इडी ने कई जगा चापे मारे, कोर्वा में कॉंग्रस नेता जेपी अगरवाल के घर पर इडी ने चापा मारा, बताया जा रहा है कि DMF फंड घुटाले से जोड़े मामले में एक अरवाई हो रही है, बालोध में पूरमंत्री अनिला भेडिया के प्रतिमि प्यूश सोनी के घर पर इडी की टीम जांच कर रही है, कोरिया में बैकॉंटपुर सीओ रादेशाम के घर भी इडी ने चापा मारा, तो जश्पुर इडी ने मनुरा जनपा सीओ विरेंडर सिंग राथा और के सरकारी घर पर चापा मारा लोग समचनाओ को लेकर सूत्रों के हवाले से बड़ी खबर आपको बता रहे हैं, एमपे के प्रत्याश्यों के नाम तैकर लिए गए हैं, लगबग गुना से सिंध्या को टिकेट मिलने की पूरी संभाबना है, विदिशा से शिवरासिंग चोहान को मैदान में उतारा जा सकता है, भोपाल से नरोत्तम मिश्रा नाव लड़ सकते हैं, तो बड़ी खबर आपको बता रहे हैं, मध्यप्रदेश के प्रत्याश्यों के नाम तैकर लिए गए हैं, आपचारिक एलान कभी भी हो सकता है, गुना से जोतिरा दितिर सिंध्या को टिकेट मिलने की पूरी सं भावना है, तो विदीशा से शिवरा सिंग चौहान को मैदान में उतारा जा सकता है, विदीशा में ही आती है, बुधनी विदान सभा सीट जहां से लगातार जीत आया है, शिवरा सिंग चौहान और अब विदीशा लोकतफा सीट में उन्हें पिकेट देकर मैदान में उत पारा जा सकता है। सकता है टिकेट दुर्ग से विजे मखेल और प्रकाश साहू के नाम चल रहे हैं। कांकेर से भोजराज नाग और राधेलाल नाग का नाम आके चल रहा है। राजनान्द गाउं से मदुसुदन यादव और अभिशेख सिंग में से किसी एक को टिकेट मिल जा सकता है। और अब बात करते हैं कोर्बा में हुए हंगामे की नगरपालिका निगम की सामाने सभा में हंगामा हुआ। पाक्षच और विपाक्षच दोनों के ही सदत से आपस पे भिड़ गए यहां पर बामले में सभी को शांत कराने की कोशिश है की गई। यह नया सभागरी है इसके दर स्वीरे आप देखें। और सिदे आपको लिए चलते हैं उट्जैन में इंडस्ट्री कॉंक्लेव के शुभारम के मौके पर जहां सीएं डॉक्टर मोहन्यादर संबोदित कर रहे हैं। आज एक नया इतिहास बन रहा है। वैसे तो मानव जीवन का यह हमारा अपना समय ना मारे अपनी इच्छा से हम पेदा हो सकते हैं। ना हमारी अपनी इच्छा से हम सरीर छोड़ सकते हैं। लेकिन आने और जाने के करम में सब का समय भी नियत है। ना कोई वह समय बढ़ा सकता है ना ढटा सकता है। तो आने और जाने के समय का सदुप्योग करें। उसको काल कहते हैं। और काल की नगरी में महाकाल वह आसिरवात देते हैं। तो हम अपना जीवन इस प्रकार से जीए है कि प्रत्य जीवन का छण छण हमारे हाथ के हमारे हाथ में जो यस दिया है परमात्मा उस यस में और यस की विरद्धी करें हमको सफल करें सुफल करें और हमारे उद्दिष्ट जो हमारा धे है उसकी प्राप्ति करें मंच पर विर गराने के लोग नहीं हैं मैं नाम देख रहा हूँ अधानी ग्रुप जोरदार तर्यां अधानी ग्रुप के लिए एक तरस से अभिन्द मित्र परण अधानी जी मेरे पास में बैठें सिंगानिया जेके सिमेंट वाले बिठें गुलाटी जी बैठें हमारे जुनुजुन वा पहवार जी है अगरवाल जी तो वाल्वों का आप क्या बात है वाल्वों का और अब तो ये बस ये ट्रुक जिसकी पूरे दुनिया में डिमांड और आप ने कहा कि मैं हो भारत में और भारत के बाहर जाकर वी लगातार जिस दंग से हमरे MTH के मसाले विज्यापन हम देखते यह जोड़ार अभी दन्दन करें आपके पास में सारे के सारे और अपने देश के देश के बाहर के भी देखो नो अमेरिका के हमारे वानिजी दूतावास में काम करने वाले अधिकारी कितनी अच्छी हिंदी बोल करके व्यापार व्यवसाही के अउसर डूंड रहे एक बार उनका भी अभी जंदन करें जब मेर से मिलने आये पहली वार में बड़ा संकोश में था लेकिन जब वह आपने हिंदी में सुरुवात की मुझे भी लगा कि वात बिलकुल सही है और आपने इसी प्रकार की विवस्ताओं के अधार पर हम वो सारे चीजों को देखने का प्र अपने राजदूत आये थे उनसे मिलना हुआ उनके साथ बाकी लोग आये जब अनुकूलता बनती है अच्छा होता है परमात्मा यस देता और हमारा तो अपने भारत का इतिहास ये धेवा के अलग-अलग धर्मों ने अलग-अलग प्रकार से इसको अपनाया लेकिन वह इतनी बड़ा दिल रखके चलते हैं कि इस पूरी समूची प्रत्वी को वसुदेव कुटुम कम की तरह जानते हैं कि पूरी वसुदाई हमारा कुटुम है हम सब से प्रेम करना जानते हैं और प्रेम का पेला अधार परस पर आत्मिता भाईचारा एक दुसरे को लेके चलन का अवसर खोजना और उस अवसर खोजने में अवसर खोजने में एक दूसरे का साथ देने में अर्थ विवस्ता के बिना काम नहीं चलता है और अर्थ में समर्थ हो जाए तो संसार उसी में से स्रस्टी की एक नई कोपल फूरता दिखता है और जब कोपल फूरती दिखती ह है हम द्यान में आता है तो ये जो वर्तमान का दोर है हम सब देख रहा है अभी दुनिया एक तरह से दो हिस्थों में बड़ती दिखाई दे रही है एक दुनिया कैसी जा रही है एक ही देश के दो इस्थे से हुए बाद में रूस और युक्रेन धन वेभाव संपदा में रूस कोई कमजोर नहीं था लेकिन मूल थाट थी अंदर की जो आत्मी था और एक दूसरे को दवाने का जो भाव जब चड़ता है अपनी कई कई कारणों से अपने बहुत सारे बात के जब डेवलेप्मेंट ह होते हैं तो बिना बात के भी एक दूसरे से दूरियां होती जाती है ऐसे समय में यूरू स्विक्रेन देख लो और भी अलग अलग देश देख लो ताकत के भरोसे से आप सबको अपने पास दबा लोगे परसपर लड़ा चालू होता है तो निश्री रूप से हमारे यहां स इसा कहा जाता कि जिस घर में जगड़े हो लक्ष्मी जी कभी पसंद नहीं करती हमारे ना लक्ष्मी जी का निवास महीं हो सकता है जहां परसपर सांती हो सदभा हो प्रेम हो स्ने हो तो हमारे पास यह आधिकाल का अपना सिद्धान तो हो सकता है लेकिन काल के प्रवा में ये सारी विवस्ताओं के लिए जो छलाने के लिए तंत्र के आवस्ता पड़ती। जिसको सासन तंत्र या प्रसासन तंत्र कहते हैं। मैं आज ये इस इस्थान पर बेट करके वो बात इसलिए कह रहा हूँ। कि हमारे तो अतीत के काल के उधारन भी ऐसे ही है। उन उधारों के बारे में ठीक से जानकारी दे दें तो मज़ा आएगा। जैसे विक्रम समवत की सुरुआत जो होती है हमारे या तो सन की सुरुआत भी होती है। तो वो कैसे होती और काई के लिए होती है। आप बताव विक्रमादित ने बड़ा प्राकरम से सासन खड़ा कर लिया, ताकत के बल्बूते पर व्यवस्थाओं को अपने अनुकूल खड़ा कर दिया, लेकिन प्रसासन के साथ जनता को खड़ा करने के लिए, व्यापार व्यवसाय को बढ़ाने के लिए, उनने जो सबसे वड़ा काम किया वो ये किया कि उनके पूरे उनके प्रसास की छेत्र में पूरे भूभाग में सब का करजा अपने पास से माफ कर दिया जिसके पास इतना सामर्थ हो कि जो वो सब का हमारे हां समवत की प्रारंब करने की अधिकार किसको है उनी को है इसलिए विक्रम समथ जब प्रारंब किया उनने कहा कि जिस जिस के उपर भी करजा है सब अपने बैकाते लेकर के आजाओ और सारे लोगों का करजा उनने अपने एक घटके से अपने कोस्ट से उठा के दान करते वे सब को माफ कर दिया तो कोई करजदार नहीं हो उसके बाद ये तो हुआ करजा माफ करने वाला घटना करम लेकिन उससे भी बात नहीं बनती उनने का अभी तो करजा माफ करा इत्ता नहीं तब भी समथ चलाने का अधिकारी वो नहीं हो सकता है फिर उन्ने का अब हम तो कामनंदा फिर चलाना है तो करजे में चला गया हो तो पुराना आप केसे चलाएंगे तो उन्ने का यहीं तो बात थे अब उतना ही धन और भी दिया कि बिना व्याज के आप अपना अपना व्यवसाय प्रारंब करें अच्छे से चला लें जिसके पास इतना धन हो हमारे हाँ उसके नाम से समवत होता है यह हमारी संस्क्रती है इसलिए विक्रम समवत जो प्रवर्तन करता है अपने कल्पना कर सकते कि कोई कितना धनी होगा लेकिन धनी होने से बड़ी भावना क्या है कि सासन करता का उदार मना होना भी जरूरी उसका इतना किलियर ठाट होना चाहिए कि ये सासन की विवस्ताओं के साथ इन विवस्ताओं को चलाने के लिए जब तक सासन के प्रसासक का मन नहीं होगा व्यवस्था कभी सुव्यवस्था में नहीं बदल सकती इसलिए ये व्यवस्थाओं में सुव्यवस्था में अभी आपन बात करेंगे तो ये विंडो पे जाते ही हर कोई चाहता कि मैं अपना काम दंदा बढ़ाओं जो जरूरी चीज क्या होती है कि बीच की जो अलग अलग कडियां है इन कडियां की अनुकूलता होना चाहिए इनके साथ जब हम खड़े दिखाई देते हैं तो सासन का कोई भी तंत्र अगर सुद्ध मन से वो भी तो इतना खराब नहीं लेकिन खराब होने में कई सारी बीच की जो कई कमियां हो जाती है कई सारी घरबड़ियां हो जाती है लेकिन माननी मोदी जी के लिए अभी देन करो आप अरतवान के दोर में जिनने भारत को कहां ले जागे खड़ा कड़ा हमारे अपने देश के अंदर नई टेकनलोजी का उप्योग करते कर, नई विवस्ताओं के लिए तो भारत के मामले में क्या होता था? भारत के मामले में आम दोर पर सारे वो उपमा हैं जिसके कारण से हम लज्जित हो सकते थे। बराबर थी, क्या अंतर था उसमें? लेकिन काल के प्रवा में हम पिछड़ते गए, पिछड़ते गए, आज हमारा एक रुपिया, एक डालर की तुल्ला में कहा खड़ा है? लेकिन वो बातों का जवाब उल्टे डंसे भी ले लो, आज काल के प्रवा में हमारी अर्थ विवस किये हैं, अज आप जो विवस्थाओं के बलबूते पर चलने की बात, अभी हमने इसका टेक्नोलाजी का उप्योग किया, इसलिए हमने कहा कि यह हमने अच्छी बाते पहले एक सम्मिट होती थी इन दोर में हो जाएगी और कहीं हो जाएगी, लेकिन इसको रिजिनल लेवल नहीं करेंगे, करने के साथ यही से भूमी पूजन लोकारपन करेंगे, ताकि हमारे काम का आधार दिखाई दे, हम जो जो किया है, उसको दिखना भी तो चाहिए, सामने भी तो आना चाहिए, मुझे इस बात की प्रसंद था, एक लाग करोड का ब्याउसाय का, आज ये इत इंदोर, भोपाल, गवल्या, रीवा, साजार, जबलपूर, नवदापूर, दस हजार करोड की लागत से, 57 उद्दोगिक परियोजनाओं का, लोकारपन भूवी पुजन जिसमें 16,000 से, जादा लोगों को रोजगार मिलेगा, प्रत्यक्ष, ये अपने आप में बड़ी ब है, 15,000 करोड की भूमी का अवंटन भले कर रहा है, लेकिन इस से 20,000 से ज़्यादा लोगों को रोजगार मिलेगा, क्योंकि कोई काम कर रहा है, तो उसका यस कैसे मिलेगा, उसका लाग कैसे मिलेगा, मैं अभिनंदन करना चाहूँगा, हमारे अपने अधानी जी का, आपने पढ़ रहा है, अब तो ये पढ़ रहा कि टाइम कम पढ़ रहा है, बाकी सब ठीक ही ठीक है, सिंगाने जी के रहा है, आप टाइम लो मैं भूमी पुजन करा हूँगा, पन्ना में चल करके, अगल आनन भांगर जी बेठे उनसे पुछो, वो अपनी अलग इंडस्टी के ल आज से लेके कल तक, मेरी CS यहां बेठी है, PS बेठे हैं, सारे अधिकारी गणियां आए, हमारी यह जो अभी प्रयोग किया है, इस प्रयोग के सफल करने के लिए, मैं उम्मिद करता हूँ कि बाते कम और काम, यह जो होने की तैयारी के लिए जो महुल मंत्र है, मुझे लग स्वाधत करता हूँ, यहां का विधायक होने के नाते से सरकार का मुख्यमदी बनने कारण से मेरी डबल भूमी का है, आपको कोई सुविधा होई तो उसके लिए मैं छमा भी मांगता हूँ, लेकिन कोशिश कर रहे के छोटे छोटे इस्तान पर भी हमारे ऐसे बड़े बड अश्टा आया, तो अपने उद्धोग जगत के एक कोई भामासा भी होते हैं, जो महाराना प्रताप का सिर नीचे भुकाने दी देते हैं, और देश के अजादे के लिए अपना सब कुछ धन दे करके, देश का गोरव बडाते हैं, यह उद्धोग जगत का, ऐसे कई गोरव आठ करब के असपास, लेकिन उसमें 142 क्रोड लोगों का जो योगदान है, उसे 142 क्रोड के योगदान में हमारा ओदोग घराना यददभी भोच छोटा सा है, लेकिन आज दुनिया जब 3% की दर से हाप रही है ओदोग जगत की, आज हमारी अपनी GDP की जो ग्रोथ है, वो दुनिया को अश्चर चकित करने वाली है, क्योंकि परमात्मा ने जो हमको यस दिया है, उस यस को हम धारन करें, निश्चित रूप से, मेरी अपनी ओर से, पूरे आयजन के लिए, पूरे विभाद को, सरकार के सभी मंत्रालयों को, सभी को बदाई, बहुत बहुत धन्यों देवी सजनों हारे माननी मुख्य मंत्री जी कहने में नहीं, पर करने में विश्वास सकते हैं, और यकीनन उनके शब्द सभी को प्रेदेत करेंगे, सामुहिक रूप से, गुजवल कलके निर्मान की और आगे बढ़ने की तरफ, बहुत बहुत धन्यवाद माननी मुख्य म प्रेदेत के अधिव आगे ऑजएंगे यद्वाद और अजिवाद में अग्जव करने प्रेदेत को अजवादन से, और यर रे बहुत आगे ऑगे में विश्वड़